डियर स्टूडेंट्स, आज हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज 12 डी की remaining problem six to eighth problems. बेटा सिक्स्थ क्वेश्चन देखिए, A B C D is a kite. यहाँ पे ए बी सी डी एक काइट आपको दी गई है फिगर में, स्पेशल क्वाड्रिलेटरल, और हमें यहाँ पे इन क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। ए पार्ट में देखिए, is angle A D O is equals to angle A B O. इसी तरह बी पार्ट में is angle D A O, D A O ये वाला जो एंगल है वो एंगल बी ए ओ के इक्वल है, ये बताना है। सी पार्ट में आपको बताना है is triangle A O B is congruent to triangle A O D. A O B जो ट्रायंगल है वो आपको कॉन्ग्रेंट दिखानी है ट्रायंगल ए ओ डी के। और डी पार्ट में देखिए angle A O B, A O B ये वाला जो एंगल है यहाँ पे वो आपको इक्वल दिखाना है एंगल ए ओ डी के, और दोनों ही एंगल 90 डिग्री के हैं, ये आपको बताना है। ठीक है, आइए इस क्वेश्चन को सिंप्लीफाई करते हैं। इसके पार्ट में देखिए एंगल ए डी ओ वो इक्वल है एंगल ए बी डी के। ठीक है, हमने लिखा यस ये एंगल इसके इक्वल है। तो ये क्यों इक्वल है, इसके लिए हम क्या करेंगे बेटा, दो ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रेंट दिखाएंगे, ए डी ओ और ए बी ओ। ये जो दोनों ट्रायंगल हैं ये हमें एक दूसरे के कॉन्ग्रेंट दिखानी है। ओके, आपने पिछली क्लासेस में दो ट्रायंगल को कॉन्ग्रेंट प्रूव करना सीखा था कि किस तरह से एक ट्रायंगल को दूसरे ट्रायंगल के कॉन्ग्रेंट आप दिखा सकते हैं अलग-अलग कॉन्ग्रेंस रूल से। ठीक है, इन्हीं रूल्स के साथ साथ आप काइट की जो प्रॉपर्टीज़ हैं उनको यूज़ करेंगे और दोनों ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रेंट दिखा देंगे। और जब बेटा दो ट्रायंगल कॉन्ग्रेंट हो जाएंगी तो उनके जो कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स होते हैं वो इक्वल होते हैं, और यहाँ से ये पूरा जो क्वेश्चन है वो सॉल्व हो जाएगा। ओके, तो इन दोनों ट्रायंगल्स में देखिए triangles A D O and triangle A B O. A D किसके इक्वल है, ए डी ए बी के इक्वल है, A O side A O side के इक्वल है, कॉमन है दोनों ट्रायंगल्स में। और angle A O D, A O D जो एंगल है वो एंगल ए ओ बी के इक्वल है, जो 90 डिग्री के इक्वल है, क्योंकि हमें पता है the diagonals of kite intersect at right angles. ठीक है, तो हम क्या करेंगे, R H S congruence rule यहाँ पे लगा देंगे और जो ट्रायंगल ए डी ओ है वो कॉन्ग्रेंट हो जाएगी ट्रायंगल ए बी ओ के। ओके, R H S congruence rule से बेटा जो ट्रायंगल ए डी ओ है, ए डी ओ वो कॉन्ग्रेंट हो जाएगी ट्रायंगल ए बी ओ के, और उनके जो कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स हैं वो इक्वल हो जाएंगे। तो एंगल ए डी ओ वो इक्वल हो जाएगा एंगल ए बी ओ के, ठीक है, because of C P C T. और सी पी सी टी की फुल फॉर्म क्या होती है? Corresponding parts of congruent triangles are equal, ठीक है ना, corresponding parts of congruent triangles. इसी तरह इस क्वेश्चन के बाकी जो पार्ट्स हैं वो भी इसी वजह से सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है ना। ओके, आइए अब सेवन्थ क्वेश्चन में एरिया और पैरामीटर की जो एप्लीकेशंस हैं वो हम सॉल्व करते हैं स्पेशल क्वाड्रिलेटरल की। तो सेवन्थ क्वेश्चन में हमें क्या गिवन है बेटा? Perimeter ऑफ स्क्वायर 72 मीटर आपको पैरामीटर दे रखा है, length of boundary is given to you. Okay, तो हमें यहाँ पे साइड निकालनी है कि स्क्वायर की साइड कितनी होगी और स्क्वायर का एरिया निकालना है, ठीक है। तो हमें क्या करेंगे, पैरामीटर के इक्वल उसका फार्मूला रख देंगे। हमें पता है फोर इंटू साइड वो इक्वल होता है पैरामीटर के। पैरामीटर आपने 72 यहाँ पे रखा, यहाँ पे फार्मूला अप्लाई कर दिया, तो साइड की कितनी वैल्यू आ जाएगी, 72 डिवाइडेड बाय 4, 18 मीटर, ठीक है। और एरिया क्या हो जाएगा स्क्वायर का, फार्मूला आप अप्लाई करेंगे side into side, 18 into 18, ठीक है ना, 324 स्क्वायर मीटर, क्योंकि ये क्या है, एरिया टू डायमेंशनल, ठीक है ना। तो हम क्या यूनिट लगाएंगे, square metre. Okay, B part में आपको एक रेक्टेंगल दी हुई है, उसकी एक साइड आपको दे रखी है। सपोज अगर ये लेंथ है तो हमें दूसरी साइड निकालनी है ब्रेड्थ, ठीक है। स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग आपको इसका पैरामीटर दिया हुआ है, ठीक है ना, और उसके बाद आप इसका एरिया निकाल सकते हैं, लेंथ इनटू ब्रेड्थ। तो आपको पता है कि जो रेक्टेंगल के अपोजिट साइड्स होती हैं वो क्या होती हैं, इक्वल होती हैं। अगर ये 20 मीटर है तो ये भी 20 मीटर हो जाएगी। आपने इसको मान लीजिए एक्स मान लिया, अगर ये एक्स मीटर है तो दूसरी साइड भी एक्स मीटर हो जाएगी। तो इसका फार्मूला आप अप्लाई कर देंगे। पैरामीटर क्या होता है रेक्टेंगल का, twice of length plus breadth, क्योंकि दो ही लेंथ होती हैं, दो ही ब्रेड्थ होती हैं, तो लेंथ ऑफ बाउंड्री क्या होता है, पैरामीटर होता है, ठीक है ना, ये एक लेंथ होती है। तो इस फार्मूले में आप वैल्यू पुट करेंगे और यहाँ से साइड की वैल्यू निकाल लेंगे। 2 से मल्टीप्लाई करने पर वैल्यू क्या आ जाएगी, 40 plus two x is equals to sixty four. 40 को आप इधर ले जाएंगे, राइट साइड में माइनस हो जाएगा, टू एक्स है वो 24 के इक्वल आ जाएगा। 64 में से 40 आप माइनस कर देंगे, एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे क्योंकि मल्टीप्लाई में है तो 2 से आप डिवाइड कर देंगे 24 को, वैल्यू आ जाएगी 12। तो अदर साइड क्या हो जाएगी रेक्टेंगल की, 12 मीटर। इसके बाद आप रेक्टेंगल का एरिया निकाल सकते हैं, length into breadth square unit. Length कितनी है 20 मीटर, ब्रेड्थ कितनी है 12 मीटर, और जैसे आप इनको मल्टीप्लाई करेंगे twelve zero zero, twelve to जा two twenty four, two hundred forty metre को मीटर से मल्टीप्लाई करेंगे स्क्वायर मीटर, ये एरिया हो जाएगा बेटा रेक्टेंगल का। ओके, सेवन्थ क्वेश्चन का सी पार्ट देखिए, यहाँ पे काइट आपको दे रखा है जिसकी एक साइड आपको दे रखी है ट्वेंटी मीटर, ठीक है। आपको पता है अगर ये ट्वेंटी मीटर है तो ये साइड भी ट्वेंटी मीटर होगी। क्यों? क्योंकि काइट के अंदर है एडजेसेंट साइड है वो क्या होती है, इक्वल होती हैं, ठीक है ना, अपोजिट साइड इक्वल नहीं होती हैं, ठीक है। तो हमें बाकी सारी साइड्स है उनकी वैल्यू बतानी है। पैरामीटर दे रखा आपको हंड्रेड मीटर, तो मान लिया आपने अदर साइड है वो एक्स मीटर आपने मान ली, मान लीजिए अगर एक्स मीटर है तो दूसरी साइड भी क्या हो जाएगी, एक्स मीटर, और इसकी जो सभी साइड्स की लेंथ का जो सम है वो आप हंड्रेड मीटर के इक्वल रख देंगे। सिंप्लीफाई करने के बाद आपके पास एक्स की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है ना। तो आप देखिए हमने पैरामीटर के इक्वल ये वैल्यू रख दिया, twenty plus twenty plus x plus x, forty plus two x है वो हंड्रेड के इक्वल, और यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, thirty metre. So length of other sides are क्या क्या हो जाएंगी, ट्वेंटी मीटर, थर्टी मीटर और थर्टी मीटर, ठीक है ना। ट्वेंटी मीटर वाली साइड आपको पता अपोजिट साइड है, और ये बाकी हमने वैल्यू निकाल लिया यहाँ से, ओके। अब बेटा सेवन्थ क्वेश्चन का डी पार्ट देखिए, यहाँ पे एक रोम्बस आपको गिवन है जिसकी एक साइड ट्वेंटी मीटर आपको दे रखी है। हमें यहाँ पे पैरामीटर निकालना है रोम्बस का। आपको पता है रोम्बस की सारी साइड क्या होती हैं, इक्वल, तो पैरामीटर क्या हो जाएगा रोम्बस का, फोर इंटू साइड। तो यहाँ पे साइड की वैल्यू रख देंगे आप, फोर इंटू साइड है ट्वेंटी मीटर, ट्वेंटी फोर जा एट्टी मीटर, ये आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, थैंक यू.